हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel education experience expo में। I am Nidhi Kaithal. Friends, आज का हमारा टॉपिक है organ Donation यानी अंगदान। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे शरीर के कौन-कौन से अंग दान किए जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। किसी जीवित या मृत व्यक्ति से अंग प्राप्त करने या खरीदने की प्रक्रिया को दाता या डोनर कहा जाता है। अंगों को पुनः वापस प्राप्त करने की प्रक्रिया को हार्वेस्टिंग कहते हैं। डोनर द्वारा दिए गए अंग को उस प्राप्तकर्ता में प्रत्यारोपित यानी कि ट्रांसप्लांट किया जाता है जिसे अंग की आवश्यकता होती है। अंग दान दो प्रकार का होता है। एक होता है जिसे हम जीवित या लाइव दान कहते हैं, दूसरा होता है मृत या मुर्दा दान। सबसे पहले बात करते हैं हम जीवित या लाइव दान के बारे में। लाइव दान स्वस्थ और जीवित व्यक्ति द्वारा ही किया जाता है। यह यकृत या गुर्दे को दान देने के लिए ही किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब जानते हैं कि यकृत और गुर्दे को दान देने के लिए ही क्यों कहा जाता है। क्योंकि यकृत जो होता है वो दान देने के बाद सामान्य आकार में वापस बढ़ सकता है। गुर्दे यानी किडनी का दान देने के लिए इसलिए कहा जाता है क्योंकि हमारे शरीर में किडनी दो होती हैं और किडनी देने वाला व्यक्ति एक किडनी पर भी जीवित रह सकता है। I hope friends, live दान के बारे में आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अब बात करेंगे मृत या मुर्दा अंगदान के बारे में। मृत या मुर्दा अंगदान एक ऐसे व्यक्ति द्वारा किया गया दान है जिसे अधिकृत टीम ने देने वाले के मस्तिष्क को मृत घोषित कर दिया हो। अस्पताल में डॉक्टरों के यहाँ मृत मस्तिष्क का अर्थ होता है चेतना का एक अपरिवर्तनीय नुकसान। आइए अब जानते हैं कि हमारे शरीर के कौन-कौन से अंग दान किए जा सकते हैं। फर्स्ट नंबर पर है फेफड़े यानी कि लंग्स। ये छाती के दाएं और बाएं हिस्से पर मौजूद होते हैं जो श्वास लेने में मदद करते हैं। फेफड़े ऑक्सीजन को अवशोषित करते हैं और शरीर के बाकी हिस्सों में खून को स्थानांतरित करते हैं। फेफड़े शरीर की अवांछित सामग्री से बचाव करते हैं तथा रक्त से कार्बन डाइऑक्साइड हटाते हैं। नेक्स्ट है हमारा हृदय यानी कि हार्ट। यह आपके शरीर में धमनियों के माध्यम से रक्त को पंप करता और फिर शिराओं के माध्यम से वापस भेजता है। ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के रूप में भी जाना जाता है।
हृदय दान को हृदय प्रत्यारोपण भी कहा जाता है। ये उन लोगों में किया जाता है जो हार्ट फेल से पीड़ित होते हैं। हृदय प्रत्यारोपण उन बच्चों में भी किया जाता है जो बच्चे जन्म से ही हृदय दोषों से पैदा होते हैं, यानी जिन बच्चों में जन्म से ही हार्ट में प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट है लीवर। यह हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग है। यह पित्त के रस को स्रावित करता है जो कि कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन के चयापचय में मदद करता है। लीवर प्रत्यारोपण यकृत की विफलता में, कुछ इनहेरिटेड में, मिली यकृत की बीमारी जैसे ऑटो इम्यून बीमारी, यकृत कैंसर, वायरल संक्रमण आदि में किया जाता है। नेक्स्ट है अग्नाशय। अग्नाशय एक लंबा और शंकु के रूप का अंग है जो पेट के पीछे होता है। यह कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के पाचन में मदद करता है। एक ऐसा व्यक्ति जिसे इंसुलिन डायबिटीज वन है, मतलब उस पर इंसुलिन उपचार का प्रभाव नहीं पड़ता है, साथ ही उसे गुर्दे की भी बीमारी है या गुर्दे की विफलता से संबंधित है और गंभीर तथा लगातार हाइपोग्लाइसीमिया है, तो उसे अग्नाशय के प्रत्यारोपण की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट है किडनी। ये खून से कचरे के उत्पादों को खत्म करते हैं और ज़्यादा मात्रा में पानी निकाल कर यूरिन बनाकर रक्त को फिल्टर करते हैं। गुर्दा प्रत्यारोपण उन लोगों के लिए अनुशंसित किया जाता है जिनको पुराने गुर्दे की बीमारी हो या जिनकी किडनी फेल हो गई हो। नेक्स्ट है छोटी आंत। यह एक नरम घुमावदार युक्त इलास्टिक ट्यूब है जो पेट और बड़ी आंत के बीच में मौजूद होती है। यह पाचन तंत्र का भी एक हिस्सा है। आंतों के प्रत्यारोपण की सलाह ऐसे व्यक्ति को दी जाती है जो आंतों की बीमारी से जीवन मरण वाली स्थिति में हो। आइए फ्रेंड्स, अब जानते हैं कुछ ऐसे ऊतकों के बारे में जो दान किए जा सकते हैं। फर्स्ट नंबर पर है कॉर्निया। कॉर्निया आंखों के सामने का स्पष्ट पारदर्शी ऊतक है जो आइरिस और पुतली को कवर करता है। कॉर्निया आंखों में प्रवेश करने के लिए प्रकाश की मदद करता है। कॉर्निया का प्रत्यारोपण कॉर्नियल अल्सर के लिए, दृष्टि को बहाल करने के लिए तथा वृद्ध लोगों में धुंधलेपन को दूर करने के लिए किया जाता है।
नेक्स्ट है हृदय वाल्व। ये वह ऊतक होते हैं जो हृदय में रक्त के पीछे के प्रवाह को रोकते हैं। हृदय वाल्व हृदय के दोषों के साथ जन्मे बच्चों और क्षतिग्रस्त हृदय वाल्व से पीड़ित वयस्कों के जीवन को बचाने के लिए प्रत्यारोपित किया जाता है। नेक्स्ट है त्वचा यानी हमारी स्किन। यह एक ऊतक है जो शरीर को संक्रमण और चोट से बचाता है। त्वचा का प्रत्यारोपण त्वचा के गंभीर रूप से जलने के दौरान किया जाता है। इसके साथ ही अत्यधिक घायल, घाव और स्किन के दर्द को कम करने के लिए स्किन के इन्फेक्शन में खराब हो चुकी त्वचा को ठीक करने के लिए त्वचा का प्रत्यारोपण किया जाता है। नेक्स्ट है स्नायु बंधन। स्नायु बंधन ऐसे ऊतक होते हैं जो हड्डियों और मांसपेशियों को एक दूसरे से जोड़ते हैं एवं क्षतिग्रस्त जोड़ों के पुनर्निर्माण में भी सहायता करते हैं। स्नायु बंधन प्रत्यारोपण ऐसे व्यक्तियों में किया जाता है जिनकी मांसपेशियां ठीक से कार्य नहीं कर रही हों या तंत्रिका चोट के कारण स्नायु बंधन क्षतिग्रस्त हो गया हो। नेक्स्ट है बोन्स। बीमारी या चोट के कारण कृत्रिम संयुक्त प्रतिस्थापन द्वारा हड्डियों को बदल दिया जाता है। इससे दर्द को कम करने और चलने फिरने तथा सुधार करने में भी मदद मिलती है। Thanks for watching friends. I hope आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। Thank you so much. All the best.